तो नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Access Academy पर। दोस्तों tgtpgt नागरिक शास्त्र रिमाइंडर सीरीज के अंतर्गत आज की इस वीडियो में प्रस्तुत है नागरिक शास्त्र अथवा राजनीति विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्नों का वन लाइनर रिवीजन नोट्स का ये वीडियो, जो आप सभी की आगामी परीक्षाओं जैसे tgtpgt, LT grade, GIC प्रवक्ता, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज, असिस्टेंट प्रोफेसर, केंद्रीय विद्यालय संगठन और NET JRF के लिए बहुत ही उपयोगी है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम राजनीति विज्ञान के अंतर्गत बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक के प्रश्नों को रिवाइज करेंगे। यहां से आप सभी के एग्जाम में 4 से 5 अंक का क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है, चाहे tgtpgt हो या एलटी ग्रेड हो। तो आज की इस वीडियो में जो प्रश्न कवर किए गए हैं वो राजनीति शास्त्र से जुड़ी हुई महत्वपूर्ण पुस्तकें और उनके लेखकों से संबंधित हैं और ये टॉपिक काफी इंपॉर्टेंट है सभी आगामी परीक्षाओं की दृष्टि से। तो साथियों, आप सभी लोगों से निवेदन है कि वीडियो में अंत तक बने रहें और प्लीज वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें आगे की तैयारी फ्री ऑफ कॉस्ट जारी रखने के लिए। तो आइए साथियों, शुरू करते हैं आज का वीडियो और देख लेते हैं आज का बहुत ही महत्वपूर्ण सेशन जो आप सभी के लिए 4 से 5 अंक के लिए बहुत ही लाभदायक होने वाला है। तो साथियों, देखते हैं आज के वीडियो का पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है, the cold war retrospect and prospect पुस्तक के लेखक कौन हैं? The cold war retrospect and prospect पुस्तक के लेखक फ्रेडरिक एल सुमैन हैं। अगला प्रश्न है, पहले स्वप्नलोकी राजनीतिक विचारक के रूप में किसे माना जाता है? प्लेटो को पहले स्वप्नलोकी राजनीतिक विचारक के रूप में जाना जाता है। अगला प्रश्न है, द फिलॉसफी ऑफ राइट किसके द्वारा लिखी गई पुस्तक है? फिलॉसफी ऑफ राइट के लेखक हेगल हैं। अगला प्रश्न है, वह पुस्तक जिसमें रूसो ने सामान्य इच्छा की अवधारणा का उल्लेख किया है, वह पुस्तक है रूसो की प्रसिद्ध पुस्तक द सोशल कॉन्ट्रैक्ट। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस पुस्तक की रचना बेंथम ने ब्लैक स्टोन की पुस्तक the commentaries on the laws of England की आलोचना करने के लिए लिखी थी? वह पुस्तक है ए फ्रेगमेंट ऑन गवर्नमेंट। अगला प्रश्न है, हाब्स ने लेवियाथन की पुस्तक कब लिखी थी? हाब्स ने लेवियाथन नामक पुस्तक 1651 ईस्वी में लिखी थी। अगला प्रश्न है, गीता बोध नामक पुस्तक किसने लिखी है? गीता बोध नामक पुस्तक महात्मा गांधी ने लिखी है। और वहीं अगला प्रश्न है, गीता रहस्य पुस्तक के रचयिता कौन है? गीता रहस्य के रचयिता बाल गंगाधर तिलक हैं। और ये काफी कंफ्यूजिंग क्वेश्चन बन जाते हैं पेपर में, तो ध्यान रखना है आप सभी को कि गीता बोध अगर आ जाए तो बोध गांधी से संबंधित और रहस्य जो है बाल गंगाधर तिलक की पुस्तक है।
अगला प्रश्न है, सुशासन पर लिखी गई पुस्तक री इन्वेंटिंग गवर्नमेंट के लेखक कौन हैं? इस पुस्तक के लेखक डेविड ऑसबॉर्न एवं टेड गैबलर हैं। अगला प्रश्न है, वेल्थ ऑफ नेशंस की रचना किसने की है? या द वेल्थ ऑफ नेशंस जो अर्थशास्त्री अर्थशास्त्र की पुस्तक है उसके लेखक कौन है? तो इसका उत्तर हो जाएगा एडम स्मिथ, जो है वेल्थ ऑफ नेशंस नामक पुस्तक के रचनाकार हैं। अगला प्रश्न है, किस पुस्तक में मार्क्स द्वारा लिखित पुस्तकें हैं? मार्क्स द्वारा लिखित पुस्तकों पुस्तकों में हीगल की अधिकार संबंधी धारणा की आलोचना की प्रस्तावना की गई है और पवित्र परिवार तथा दर्शन की दरिद्रता का भी है महत्व दिखाया गया है। अगला प्रश्न है और बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, द मॉडर्न स्टेट नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? द मॉडर्न स्टेट नामक पुस्तक के लेखक आर एम मैकाइवर हैं। अगला प्रश्न है, डिलेमास ऑफ पॉलिटिक्स नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? डिलेमास ऑफ पॉलिटिक्स पुस्तक के लेखक मार्गेनथाउ महोदय हैं। अगला प्रश्न है, कार्ल मार्क्स की कृतियों को अवरोही आरोही क्रम में प्रकाशन के अनुसार लगाइए। तो कार्ल मार्क्स की सबसे पहले पुस्तक आती है कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो 1848 ईस्वी, द कैपिटल या दास कैपिटल अठारह सौ सड़सठ, the critique of the Gotha programme अठारह सौ इक्यानवे और अगली पुस्तक है the economic and philosophical manuscripts, ये 1932 में आई। अगला प्रश्न है, अर्थशास्त्र को किस रूप में जाना जाता है? तो अर्थशास्त्र को नीतिशास्त्र के रूप में भी जाना जाता है। अब कुछ महत्वपूर्ण पुस्तकें और उनके लेखकों से संबंधित तथ्यों को देख लेते हैं। तो अरस्तु की पुस्तक है पॉलिटिक्स, प्लेटो की पुस्तक है रिपब्लिक, कौटिल्य की पुस्तक है अर्थशास्त्र, हेराल्ड लास्की की पुस्तक है ग्रामर ऑफ पॉलिटिक्स, बेंथम की पुस्तक है principle of international law, Laski की पुस्तक का नाम है ग्रामर ऑफ पॉलिटिक्स और जेएस मिल की पुस्तक का नाम है प्रिंसिपल ऑफ पॉलिटिकल इकोनॉमी। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पुस्तकें दी गई हैं और यहाँ से परीक्षाओं में बार-बार क्वेश्चन पूछे गए हैं। बहुत ही ध्यान से इन सभी को रिवाइज कर लेना है। देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, आस्पेक्ट्स ऑफ पॉलिटिकल डेवलपमेंट किसके द्वारा लिखी गई है? तो यह पुस्तक लुसियन पाई द्वारा लिखी गई है। अगला प्रश्न है, towards a new public administration Minnowbrook पुस्तक के संपादक कौन हैं? इस पुस्तक के संपादक फ्रैंक मॉरिनी हैं। अगला प्रश्न है, पुस्तक एस्केप फ्रॉम फ्रीडम के लेखक कौन हैं? एस्केप फ्रॉम फ्रीडम के लेखक एरिक फ्रोम हैं। अगला प्रश्न है, a great and terrible world पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो इस पुस्तक के लेखक एतिनियो ग्रामसी हैं। अगला प्रश्न है, हैंस जे मार्गेंथाउ द्वारा लिखित पुस्तक का पूरा शीर्षक क्या है? पूरा शीर्षक है politics among nations the struggle for power and peace. अगला प्रश्न है, साप्ताहिक पत्रिका कर्मयोगी और धर्म को किसने शुरू किया था? तो कर्मयोगी और धर्म को अरबिंदो ने शुरू किया था। अगला प्रश्न है, आलेख दी जिगजैग ऑफ पॉलिटिक्स किसने लिखा है? तो यह पुस्तक आर नोजिक ने लिखी है। अगला प्रश्न है, श्री अरविंद की पुस्तकों का सही कालक्रम क्या है? तो श्री अरविंदो के द्वारा लिखी गई पुस्तकों का सही कालक्रम है love and death, the like divine, Savitri a legend and a symbol, essays on Gita. अगला प्रश्न है, the behavioural approach in political science, epitaph for monument to a successful protest के लेखक कौन हैं? तो इसके लेखक आर ए डहल हैं। ए थ्योरी ऑफ जस्टिस किसने लिखी है? A theory of justice John Rawls ने लिखी है। जॉन रॉल्स की प्रसिद्ध पुस्तक का शीर्षक ए थ्योरी ऑफ जस्टिस ही है। अगला प्रश्न है, पॉलिटिकल लिबरलिज्म नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? इस पुस्तक के लेखक जॉन रॉल्स हैं। अगला प्रश्न है, हिस्ट्री ऑफ अर्ली इंस्टीट्यूशंस नामक पुस्तक प्रसिद्ध लेखक कौन है? तो इस प्रसिद्ध पुस्तक के लेखक सर हेनरी मैन हैं। अगला प्रश्न है, लेनिन के द्वारा लिखी गई कौन सी कृति है? तो लेनिन ने जो इस कृति को लिखा वो है मैटेरियलिज्म एंड इंपीरियो क्रिटिसिज्म। अगला प्रश्न है, द न्यू स्टेट नामक पुस्तक की रचना किसने की है? तो न्यू स्टेट नामक पुस्तक की रचना एम पी फॉलेट ने की है। वहीं मॉडर्न स्टेट के बारे में बताया था आप सभी को मैकाइवर ने लिखा है। अगला प्रश्न है, सोशलिज्म से संबंधित बर्नार्ड क्रिक हैं। वहीं मॉडर्न पॉलिटिकल एनालिसिस के लेखक आर ए डहल हैं। Classes in modern society T B Whatmore की पुस्तक है। Principle of social and political theory इसके लेखक ई बार्कर हैं। आपको सही सुमेलित तथ्यों पर नजर डाल लेते हैं। सही सुमेलित तथ्यों में पहली पुस्तक देखते हैं, politics who gets what when and how, इसके लेखक एच लॉसवेल हैं। अगला प्रश्न है, a grammar of politics H J Laski. The modern state R M MacIver. Theory and practice of modern government H Finer. अगला प्रश्न है, कैपिटल कैपिटलिज्म सोशलिज्म व डेमोक्रेसी नामक पुस्तक की रचना किसने की है? तो इसकी रचना शुम्पीटर महोदय ने की है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न जो है वो लेखक और उनकी पुस्तकों से संबंधित है, तो देख लेते हैं। तो जेरमी बेंथम की पुस्तक है fragments on government, James Burnham की पुस्तक है मैनेजेरियल रिवोल्यूशन और पी क्रोपोट क्रोपोटकिन की पुस्तक है field factories and workshop, John Stuart Mill की पुस्तक है कंसीडरेशंस ऑन रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट। अगला प्रश्न है lectures on the principle of political obligation के रचयिता कौन है? तो इसके रचयिता टी एच ग्रीन हैं। अगला प्रश्न है, आधुनिकीकरण की राजनीति नामक पुस्तक किसने लिखी है? यह पुस्तक डेविड आफ्टर ने लिखी है। अगला प्रश्न है, दादा भाई नौरोजी ने किस पुस्तक में ड्रेन ऑफ वेल्थ के सिद्धांत का वर्णन किया है? वह पुस्तक है poverty and British rule in India. अगला प्रश्न है, the man versus the state पुस्तक के लेखक कौन है? इस पुस्तक के लेखक हर्बर्ट स्पेंसर हैं।
डिस्कवरी ऑफ इंडिया के लेखक कौन हैं? डिस्कवरी ऑफ इंडिया के लेखक पंडित जवाहरलाल नेहरू हैं, जो भारत के प्रथम प्रधानमंत्री भी रहे हैं। अगला प्रश्न है, political order in changing societies के लेखक कौन हैं? इसके लेखक सैमुअल हंटिंगटन हैं। अगला प्रश्न है, अर्थशास्त्र पुस्तक का लेखक कौन है? अर्थशास्त्र पुस्तक के लेखक चाणक्य या कौटिल्य या विष्णुगुप्त हैं और तीनों नाम उन्हीं के हैं और एक नाम भी और भी देखने को मिलता है, वह है अजय। कौटिल्य की प्रसिद्ध पुस्तक कौन सी है? कौटिल्य की प्रसिद्ध पुस्तक अर्थशास्त्र है। अगला प्रश्न है, तोहफात उल मुजाहिदीन पुस्तक के लेखक कौन है? इस पुस्तक के लेखक राजा राममोहन राय हैं। अगला प्रश्न है, पॉलिटिकल कल्चर और पॉलिटिकल डेवलपमेंट नामक पुस्तक किससे संपादित की गई है? तो इस पुस्तक का संपादन ल्यूसियन पाई एवं सिडनी वर्बा द्वारा किया गया है। कुछ महत्वपूर्ण पुस्तकें और उनके लेखकों से संबंधित जुड़े हुए तथ्यों को देख लेते हैं। रॉबर्ट नॉजिक की पुस्तक है anarchy state and utopia. DL Hobman की पुस्तक है दी वेलफेयर स्टेट। टिटमस की पुस्तक है essays on welfare state. Alexander D Entreves की पुस्तक है the notion of the state. वहीं लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम पुस्तक के लेखक हैं की पुस्तक है Nelson Mandela. Freedom from fear Aung San Suu की पुस्तक है। यानी यहाँ से कुछ चीजें बदल गई हैं, ये इधर हो गए हैं हमें लगता है पुस्तकों के नाम और इधर उनके लेखकों के नाम हो गए हैं। ऑन लिबर्टी जेएस मिल की पुस्तक है। टू कॉन्सेप्ट्स ऑफ लिबर्टी इसियाह बर्लिन की है। यही हुआ है साथियों यहाँ से कि ऊपर पहले लेखकों के नाम दिए गए हैं, फिर दूसरी तरफ पुस्तकों के नाम दिए गए हैं और यहाँ से आप सभी लोग बता दें पुस्तकों के नाम इधर आ गए हैं और लेखकों के नाम इधर आ गए हैं। तो लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम पुस्तक नेल्सन मंडेला की है और बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम की दृष्टि से। अगला प्रश्न है, फेनोमेनोलॉजी ऑफ स्पिरिट नामक पुस्तक किसने लिखी है? यह पुस्तक हीगल ने लिखी है। Polity of the developing area नामक पुस्तक के लेखक कौन है? इस पुस्तक के लेखक आलमंड और कोलमैन हैं। अगला प्रश्न है, पब्लिक ओपिनियन नामक पुस्तक किसने लिखी है? पब्लिक ओपिनियन नामक पुस्तक वाल्टर लिपमैन ने लिखी है। इंडिया डिवाइडेड पुस्तक किसकी है? यह पुस्तक डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की है, जो भारत के प्रथम राष्ट्रपति भी रहे। अगला प्रश्न है, फेडरल गवर्नमेंट का लेखक कौन है? तो इसका लेखक है केसी हुयर। अगला प्रश्न है, ऑस्टिन ने अपने संप्रभुता के सिद्धांत का प्रतिपादन अपनी किस पुस्तक में किया है? लेक्चर्स ऑन जूरिस्प्रूडेंस पुस्तक में ऑस्टिन ने अपने संप्रभुता के सिद्धांत का प्रतिपादन किया है। अगला प्रश्न है, मॉडर्न पॉलिटिकल एनालिसिस एक ग्रंथ है, इसको किसने लिखा है? इसको रॉबर्ट डेहल ने लिखा है। अगला प्रश्न है, एस इस ग्रंथ को जीएस मिल ने नहीं लिखा है, तो जीएस मिल ने द डिस्कोर्सेज को नहीं लिखा, अर्थात द डिस्कोर्सेज की रचना मैकियावेली ने की है। किसने की है? मैकियावेली ने की है। वहीं आपको बता दें, कौटिल्य अर्थात चाणक्य की तुलना मैकियावेली से की जाती है। अगला प्रश्न देखते हैं, जे एस मिल की प्रमुख रचनाएं कौन सी हैं? तो जे एस मिल की प्रमुख रचनाएं हैं on liberty, the subjection of women and considerations on representative government. अगला प्रश्न है, मॉडर्न डेमोक्रेसीज पुस्तक के लेखक कौन है? इस पुस्तक के लेखक लॉर्ड ब्राइस हैं। न्यू डेस्पोटिज्म नामक पुस्तक किसने लिखी है? ये पुस्तक लॉर्ड हेवर्ट ने लिखी है। लोक प्रशासन की पहली पुस्तक कब प्रकाशित हुई? 1926 ईस्वी में प्रकाशित हुई। और लोक प्रशासन की पहली पुस्तक का नाम क्या है? लोक प्रशासन पर लिखी गई पहली पुस्तक का नाम है introduction to the study of public administration, यानी लोक प्रशासन की के अध्ययन की भूमिका। अगला प्रश्न है, मनुस्मृति के लेखक कौन है? मनुस्मृति के लेखक आचार्य मनु हैं और इसे भारत का प्रथम कानूनी ग्रंथ कहा भी जाता है। अगला प्रश्न है, और मनुस्मृति को धर्मशास्त्र के नाम से भी जाना जाता है। अगला प्रश्न है, पॉलिटिक्स पुस्तक के लेखक कौन है? पॉलिटिक्स पुस्तक के लेखक अरस्तु हैं और अरस्तु को राजनीति विज्ञान का जनक कहा जाता है। अगला प्रश्न है, प्लेटो के पुस्तक रिपब्लिक का केंद्रीय विषय क्या है? रिपब्लिक का केंद्रीय विषय है न्याय की व्याख्या एवं प्राप्ति। अगला प्रश्न है, प्लेटो द्वारा लिखी गई किताबें कौन सी हैं? प्लेटो द्वारा लिखी गई किताबें हैं the Republic, the Statesman and the Laws. अगला प्रश्न है, राजनीतिक अर्थशास्त्र की एक समीक्षा नामक पुस्तक का लेखक कौन था? इस पुस्तक का लेखक था कार्ल मार्क्स, जिन्हें वैज्ञानिक समाजवाद का जनक भी माना जाता है और इनकी प्रसिद्ध पुस्तक दास कैपिटल है। अगला प्रश्न है, कौन सी पुस्तक प्लेटो द्वारा नहीं लिखी गई है? तो एथिक्स जो पुस्तक है वो प्लेटो द्वारा नहीं लिखी गई है। एथिक्स जो है वो अरस्तु की प्रसिद्ध पुस्तक है। अगला प्रश्न है, lectures on the principles of political obligation पुस्तक के लेखक कौन है? इस पुस्तक के लेखक टी एच ग्रीन हैं। क्या सही सुमेलित नहीं है? Joseph Stalin, wage labour and capital, ये सही सुमेलित नहीं है, ये पुस्तक जोसेफ स्टालिन की नहीं है। अगला प्रश्न है, लॉ ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन का प्रख्यात लेखक कौन है? उसके लेखक हैं ए बी डाइसी। कार्ल मार्क्स और एफ एंगल्स सह लेखक हैं किसके? जर्मन आइडियोलॉजी के। अगला प्रश्न है, प्रतिनिधित्वात्मक शासन पर विचार ग्रंथ के लेखक का नाम क्या है? इसके लेखक का नाम जे एस मिल है। अगला प्रश्न है, इसी को, इसी पुस्तक को अंग्रेजी में पूछ लिया गया है, रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इस पुस्तक के लेखक जे एस मिल हैं। दी पॉवर्टी ऑफ फिलोसफी का लेखक कौन है? इसका लेखक कार्ल मार्क्स है। अगला प्रश्न है, द रिपब्लिक की रचना किसने की है? द रिपब्लिक की रचना प्लेटो ने की है। अगला प्रश्न है, ग्रामर ऑफ पॉलिटिक्स के लेखक कौन है? तो ग्रामर ऑफ पॉलिटिक्स के लेखक हेराल्ड लॉस्की हैं। अगला प्रश्न है, पॉलिटिक्स एमंग नेशंस के लेखक कौन है? इसके लेखक मार्गेनथाउ हैं। अगला प्रश्न है, डेविड ईस्टन ने व्यवस्था की सृजनात्मक अवधारणा को किस पुस्तक में प्रस्तुत किया है? तो द पॉलिटिकल सिस्टम में उन्होंने इस व्यवस्था को जो है प्रस्तुत किया है। अगला प्रश्न है, introduction to the study of public administration पुस्तक के लेखक कौन है? इस पुस्तक के लेखक एल डी व्हाइट हैं। अगला प्रश्न है, politics who gets what and how पुस्तक के लेखक कौन है? इस पुस्तक के लेखक हेराल्ड लॉसबेल हैं। अगला प्रश्न है, किस ग्रंथ को साम्यवाद की बाइबिल कहा जाता है? कार्ल मार्क्स द्वारा लिखित दास कैपिटल को साम्यवाद की बाइबिल कहा जाता है। अगला प्रश्न है, अठारह सौ सत्तासी में प्रकाशित पुस्तक द स्टडी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसके लेखक वुडरो विल्सन है। अगला प्रश्न है, अपनी पुस्तक इंटरनेशनल इक्विलिब्रियम में संतुलन सिद्धांत की सुसंगत व्याख्या किसने की है? तो यह किया गया है कार्य जॉर्ज लिस्का के द्वारा। अगला प्रश्न है, इंटरनेशनल इक्विलिब्रियम नामक पुस्तक का लेखक कौन है? इसके लेखक जॉर्ज लिस्का हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, डेमोक्रेसी एंड इकोनॉमिक चैलेंज नामक पुस्तक किसने लिखी है? यह पुस्तक मैकाइवर ने लिखी है। म्यूचुअल एंड पुस्तक में क्रोपोटिकन ने किस विचार का विरोध किया था? म्यूचुअल एड पुस्तक में क्रोपोटिकन ने डार्विन के संघर्ष सिद्धांत का विरोध किया था। सही सुमेलित नहीं है। एम के गांधी इंडिया डिवाइडेड पुस्तक, ये सही सुमेलित नहीं है, यह पुस्तक इनकी नहीं है। तो इंडिया डिवाइडेड पुस्तक किसकी है? आप सभी लोग आंसर कमेंट करके बताएं, अभी वीडियो में आप सभी को बता चुके हैं। अगला प्रश्न है, ऑन न्यू डेमोक्रेसी नामक पुस्तक किसने लिखी है? यह पुस्तक माओ माओ से तुंग ने लिखी है। ट्रिटीज ऑन सिविल गवर्नमेंट का लेखक कौन है? ट्रिटीज ऑन सिविल गवर्नमेंट का लेखक जॉन लॉक है। अगला प्रश्न है, ए स्टडी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन नामक लेखक जिसमें लोक प्रशासन को एक अलग विषय के रूप में अध्ययन करने पर बल दिया गया है, इसके लेखक कौन है? इसके लेखक वुडरो विल्सन हैं। अगला प्रश्न है, सोशल कॉन्ट्रैक्ट नामक पुस्तक का लेखक कौन था? सोशल कॉन्ट्रैक्ट रूसो की एक प्रसिद्ध पुस्तक है। वहीं कन्फेशन नामक पुस्तक भी रूसो के द्वारा लिखी गई है। अगला प्रश्न है, दी एंड ऑफ हिस्ट्री का संकल्प किसका दिया हुआ है? दी एंड ऑफ हिस्ट्री का संकल्प फ्रांसिस फुकुयामा का दिया हुआ संकल्प है। अगला प्रश्न है, सर आइवर जेनिंग्स द्वारा लिखी पुस्तक है। सर आइवर जेनिंग्स द्वारा लिखित पुस्तक है some characteristics of the Indian constitution तथा the law and the constitution. अगला प्रश्न है, लेक्चर्स ऑन ज्यूरिस प्रूडेंस पुस्तक के लेखक कौन हैं? इस पुस्तक के लेखक हैं ऑस्टिन महोदय। अर्थात इसे हिंदी में अगर पूछा जाए तो पूछा जाएगा विधि शास्त्र पर व्याख्यान नामक पुस्तक का लेखक का नाम क्या है? उसका नाम जॉन ऑस्टिन है। अगला प्रश्न है, न्यू एस्पेक्ट्स ऑफ पॉलिटिक्स नामक पुस्तक के लेखक हैं। इस पुस्तक के लेखक चार्ल्स ई मेरियम हैं। अगला प्रश्न है, साम्राज्यवाद पूंजीवाद का अंतिम चरण है, यह पुस्तक किसकी है? यह पुस्तक लेनिन महोदय की है। अब लेनिन के द्वारा लिखी गई कुछ महत्वपूर्ण पुस्तकों को देखते हैं। पहली पुस्तक है what is to be done, दूसरी पुस्तक है स्टेट एंड रिवोल्यूशन, तीसरी पुस्तक है imperialism the highest stage of capitalism. अगला प्रश्न है, कास्ट इन इंडियन पॉलिटिक्स नामक पुस्तक किसने लिखी है? यह पुस्तक रजनी कोठारी ने लिखी है। अगला प्रश्न है, स्पिरिट ऑफ लॉज पुस्तक का लेखक कौन है? स्पिरिट ऑफ लॉज पुस्तक का लेखक मॉन्टेस्क्यू है और इसी ने शक्ति के पृथक्करण सिद्धांत का प्रतिपादन भी इसी पुस्तक में किया है।
मॉरिस जोन्स की रचना कौन सी है? मॉरिस जोन्स की रचना the government and politics of India है। अगला प्रश्न है, द एंड ऑफ आइडियोलॉजी के लेखक हैं। The end of end of ideology के लेखक डेनियल बेल हैं। अगला प्रश्न है, रॉबर्ट फिल्बर ने कौन सी पुस्तक लिखी है? रॉबर्ट फिल्बर ने पैट्रिआर्क पुस्तक लिखी है। Public opinion and popular government नामक पुस्तक का लेखक कौन है? इस पुस्तक के लेखक ए एल लॉवेल हैं। अगला प्रश्न है कि जे एच लास्की की कुछ महत्वपूर्ण पुस्तकें कौन सी हैं? तो जे एच लास्की की महत्वपूर्ण पुस्तकें हैं डेमोक्रेसी इन क्राइसिस, दूसरा है कम्युनिज्म तथा अगली पुस्तक है द अमेरिकन डेमोक्रेसी। अगला प्रश्न है, the metaphysical theory of the state नामक पुस्तक किसने लिखी है? यह पुस्तक एल टी हॉबहाउस महोदय ने लिखी है। अगला प्रश्न है, कार्यपालिका के कार्य अर्थात फंक्शन ऑफ द एग्जीक्यूटिव का लेखक कौन है? इसका लेखक चेस्टर बर्नार्ड है। अगला प्रश्न है, राज्य की उत्पत्ति के सामाजिक अनुबंध सिद्धांत का प्रथम लेखक कौन था? तो राज्य की उत्पत्ति के सामाजिक अनुबंध सिद्धांत का प्रथम लेखक रिचर्ड हुकर था। अगला प्रश्न देखते हैं। अगले पुस्तक है दोस्तों पब्लिक ओपिनियन एंड प्रोपेगेंडा नामक पुस्तक किसने लिखी है? यह पुस्तक एल डब्ल्यू डूब के द्वारा लिखी गई है। A framework of political analysis शीर्षक पुस्तक का लेखक कौन है? इसका लेखक डेविड ईस्टन है। अगला प्रश्न है, द पावर एलिट पुस्तक किसने लिखी है? द पावर एलिट पुस्तक सी राइट मिल्स ने लिखी है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने किसका लेखन नहीं किया है? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने cost caste conflict cooperation and coordination नामक पुस्तक की रचना नहीं की है। तो अब देख लेते हैं डॉक्टर भीमराव अंबेडकर द्वारा लिखित कुछ महत्वपूर्ण पुस्तकें। पहली पुस्तक इनहिलेशन ऑफ कास्ट, दूसरा है पाकिस्तान और पार्टीशन ऑफ इंडिया, तीसरा है हु वेर द शूद्राज। ये सारी पुस्तकें बहुत सारी इनकी हैं। बाकी थ्योरेटिकल जब क्लासेस शुरू करेंगे इन सब के राजनीतिक विचार जब पढ़ रहे होंगे वहां पे सारी विस्तार पूर्वक चर्चा की जाएगी। थॉट्स ऑन पाकिस्तान पुस्तक किसने लिखी? यह पुस्तक डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने लिखी है। अंबेडकर की प्रमुख रचनाओं के अंतर्गत हम देखते हैं तो रनाडे, गांधी एंड जिन्ना तथा the Buddha and his Dhamma नामक पुस्तक भी लिखी गई है। अगला प्रश्न है, फेडरेशन वर्सेस फ्रीडम नामक पुस्तक के रचनाकार किसने हैं? कि, किस कौन है? वो freedom versus federation versus freedom पुस्तक के रचनाकार डॉक्टर भीमराव अंबेडकर महोदय हैं। अगला प्रश्न है, भीमराव अंबेडकर ने कौन सा कार्य नहीं किया है? तो मॉडर्न इंडिया पुस्तक जो है भीमराव अंबेडकर की नहीं है, जबकि मॉडर्न इंडिया पुस्तक के लेखक सुमित सरकार हैं। अगला प्रश्न है, गांधी जी की आत्मकथा का शीर्षक सत्य के साथ मेरा प्रयोग है। अगला प्रश्न है, हिंद स्वराज, द ओरियन, गीता रहस्य तथा आर्कटिक होम इन the Vedas में से कौन सी पुस्तक लोकमान्य तिलक ने नहीं लिखी है? हिंद स्वराज पुस्तक लोकमान्य तिलक ने नहीं लिखी है, यह पुस्तक महात्मा गांधी जी के द्वारा लिखी गई है। अब देख लेते हैं लोकमान्य तिलक के द्वारा लिखी गई कुछ महत्वपूर्ण पुस्तकें। पहला है द ओरियन, दूसरा है the Arctic home in the Vedas, तीसरा है वैदिक क्रोनोलॉजी एंड वेदांग ज्योतिष तथा गीता रहस्य। अगला है हिंद स्वराज किसने लिखी है? तो हिंद स्वराज महात्मा गांधी ने लिखी है।
One year of non cooperation के लेखक हैं एम एन रॉय। अगला प्रश्न है, द आइडिया ऑफ जस्टिस पुस्तक के लेखक कौन है? अमर्त्य सेन हैं और ये एक प्रसिद्ध भारतीय अर्थशास्त्री हैं और इन्हें अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल का पुरस्कार भी प्राप्त हो चुका है। आप सभी लोग बताएं कि किस पुस्तक के लिए इन्हें नोबेल पुरस्कार दिया गया था या किस कार्य के लिए नोबेल पुरस्कार इनको दिया गया था। अमर्त्य सेन को उन्नीस सौ अट्ठानबे में नोबेल पुरस्कार के क्षेत्र में दिया गया था, तो अर्थशास्त्र के क्षेत्र में दिया गया था। आपको सही सुमेलित तथ्यों को देख लेते हैं। पहला है बिपिन चंद्रपाल। बिपिन चंद्रपाल किससे संबंधित हैं? तो Bipin Chandrapal the soul of India से संबंधित हैं। Bhimrao Ambedkar thoughts on linguistic state से, एम के गांधी हिंद स्वराज, बाल गंगाधर तिलक गीता रहस्य। बंदी जीवन पुस्तक किसकी है? बंदी जीवन पुस्तक सचिंद्रनाथ सान्याल की है। अगला प्रश्न है, नैतिकता तथा व्यवस्थापन के सिद्धांत का परिचय नामक पुस्तक किसने लिखी है? यह पुस्तक बेंथम ने लिखी है। अगला प्रश्न है, पॉलिटिक्स आइडियल्स नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? इस पुस्तक के लेखक लास्की हैं और इसी नाम से एक और पुस्तक लिखी है बर्ट्रेंड रसेल ने भी। थॉमस हॉब्स ने राज्य की उत्पत्ति के सामाजिक अनुबंध सिद्धांत को अपने किस ग्रंथ में प्रतिपादित किया था? तो थॉमस हॉब्स ने राज्य की उत्पत्ति के सामाजिक अनुबंध सिद्धांत का प्रतिपादन अपनी प्रसिद्ध पुस्तक लेवियाथन में किया था। अगला प्रश्न है, the discourses on art and science नामक पुस्तक किसने लिखी है? यह पुस्तक रूसो ने लिखी है। तो साथियों, ये था आज का वीडियो जो राजनीति विज्ञान के अंतर्गत पूछी जाने वाली महत्वपूर्ण पुस्तकें और उनके लेखकों के संबंधित वन लाइनर फॉर्म में आप सभी के साथ डिस्कस किए गए हैं, जो आप सभी की आगामी परीक्षाओं की दृष्टि से काफ़ी हेल्पफुल साबित होने वाले हैं। उम्मीद करते हैं आप सभी को वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें आगे की तैयारी को फ्री ऑफ कॉस्ट जारी रखने के लिए। आज की वीडियो में बस इतना ही। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए सभी साथियों को तहे दिल से शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए सभी साथियों को जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। आप सभी साथियों का दिन शुभ हो।